नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि यहाँ पर हम आप सभी के लिए फिर से दस इंटरेस्टेड क्वेश्चन लाए हैं जो कि जनरल नॉलेज से रिलेटेड क्वेश्चन है। यदि आप सच में SSC की तैयारी करते हैं या RAILWAY की तैयारी करते हैं, आप चाहते हैं कि एक ही बार मेरा एग्जामिनेशन निकल जाए, तो इन दस प्रश्नों में से आंसर देने का कोशिश करें। ऐसे सोचे कि यह लाइव एक छोटी सी टेस्ट है जो कि आपका ओरिजिनल टेस्ट ही माने यहाँ पर, तब जाके आप जो है इसमें ज़्यादातर इंटरेस्ट ले सकते हैं। ऐसे समझे कि हम रियल में टेस्ट दे रहे हैं और दस क्वेश्चन का टेस्ट है और जिसमें से प्रत्येक के लिए दस मार्क्स रखे गए और हर एक के लिए दस मार्क्स, जिसमें से सौ मार्क्स के आपके यहाँ पर टेस्ट होने वाले हैं, जिसमें से अगर आपको सात मार्क्स कम से कम जो है सात क्वेश्चन सही करने, इस प्रकार से आप देखेंगे कि सत्तर मार्क्स आपका जो है सही सही आ चुके हैं। अगर सही सही आ चुके हैं यानी कि आप एक नौकरी लेने के लिए लायक हैं। अगर अदरवाइज इससे कम मार्क्स आते हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा और मेहनत आपको करने की दरकार है। तो चलिए कैंडिडेट स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्चन का सेक्शन कि दस इंटरेस्टेड क्वेश्चन क्या चीज़ रखे गए हैं जो कि आप सभी के पास जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुके हैं, लिखे गए हैं, आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम कब हुई थी? उन्नीस सौ उनचास में, उन्नीस सौ इक्यावन में, उन्नीस सौ छियालीस में या नन ऑफ these ने। सारे लोग कमेंट करें। आपका स्क्रीन जो है दस सेकंड का समय आपको स्टार्ट हो जाएंगे। दस सेकंड के भीतर भीतर आप सभी को इसकी कमेंट बॉक्स पर आंसर बता देने। तो चलिए टाइमलाइन स्टार्ट हो चुके हैं कैंडिडेट, इसके सही आंसर जल्दी से बताइए। चलिए टाइमलाइन खत्म भी हो चुके हैं, इसके सही आंसर अब हम लोग चुनाव कर लेते हैं क्योंकि टाइमलाइन दस सेकंड जो है खत्म हो चुके हैं। अगर इसकी सही आंसर देखने जाए तो इसके सही आंसर उन्नीस सौ छियालीस में, ठीक है, ऑप्शन सी। जो कैंडिडेट सी को क्लिक किए उनका जवाब बिल्कुल भी सही है। अब चलते हैं अगला अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुके हैं। लिखे गए राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का निर्माण कब हुआ था? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ पैंतीस को, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, या बीस सत्ताईस सितंबर उन्नीस सौ पच्चीस को, या छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। नीचे जल्दी से कमेंट लिखे कैंडिडेट, इसकी सही जवाब क्या होना चाहिए। इसके लिए भी आपको दस सेकंड का समय दी जाएगी। कमेंट बॉक्स में जल्दी से भर दे। सच में SSC का mts या कोई RAILWAY या कोई भी एग्जामिनेशन क्रैक करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर से जरूर बताएं। चलिए टाइमलाइन खत्म हो चुकी है, इसके सही आंसर का चुनाव कर लेते हैं। इसके सही आंसर है सत्ताईस सितंबर, यानी कि सत्ताईस सितंबर को जो है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का जो है निर्माण जो है किए गए थे सत्ताईस सितंबर को। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन दिखाते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुके लिखे गए हैं, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य स्त्री पुरुष दोनों के लिए है? गरबा नृत्य, घूमर नृत्य, गेर नृत्य या या घुड़ घुड़ला नृत्य। सारे लोग कमेंट लिखें, इसके लिए दस सेकंड का समय सीमा आपको स्टार्ट हो जाते हैं। जल्दी से कमेंट बॉक्स पर बताएं, जल्द से जल्द कमेंट करें। दस सेकंड का टाइमलाइन खत्म भी हो चुके। आइए इसके सही आंसर की चुनाव अब हम लोग कर लेते हैं क्योंकि टाइमलाइन खत्म हो चुके हैं। इसके सही आंसर है ग्रे गेर नृत्य, यानी ऑप्शन सी। जो कैंडिडेट ऑप्शन सी को क्लिक किया उनका जवाब बिल्कुल भी सही है।
चलिए अगला क्वेश्चन दिखाते हैं। अगला क्वेश्चन है एक जी बी कितने बाइट के बराबर होते हैं? दस सौ चौबीस के बी, दस सौ चौबीस एम बी, दस सौ चौबीस जी बी, दस सौ चौबीस टी बी। सारे लोग कमेंट करें। इसके लिए दस सेकंड का समय सीमा स्टार्ट हो गई आपका। जल्दी से कम जल्दी से टाइमलाइन आपके स्टार्ट हो चुके हैं, जल्दी से कमेंट बॉक्स पर बताएं। चलिए टाइमलाइन भी खत्म हो चुकी है कैंडिडेट। अब इसके सही आंसर के हम लोग चुनाव कर लेते हैं। सही आंसर की ओर अग्रसित होते हैं, इसको सही आंसर है दस सौ चौबीस एम बी, यानी एक जी बी बराबर। एक जी बी किसको कहते हैं? एक सौ एक जी बी बराबर होते हैं। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं कैंडिडेट, अगला क्वेश्चन क्या लिखे गए, आइए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर स्क्रीन पर आ चुके हैं, जैसे कि आप सभी देख पा रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी का चिन्ह क्या है? भारतीय जनता पार्टी का चिन्ह जो है क्या? घड़ी है, लालटेन है, हाथी है या कमल है? सारे लोग कमेंट करें भारतीय जनता पार्टी का चिन्ह जो है क्या है। बहुत इंटरेस्टेड क्वेश्चन है कैंडिडेट, कमेंट बॉक्स पर जल्दी से फटाक से बता दें इसके सही आंसर क्या होने चाहिए। जल्द से जल्द कमेंट करें इसकी सही जवाब क्या होने चाहिए, आपके कमेंट बॉक्स पर खाली है। तो चलिए टाइमलाइन भी खत्म हो चुकी है, इसके सही आंसर देख लेते हैं। इसके सही आंसर है कमल छाप। जो कैंडिडेट भारतीय जनता पार्टी को कमल छाप पर कमल छाप पर क्लिक किए उनका जवाब बिल्कुल भी सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन दिखाते हैं। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुके हैं, जैसे देख पा रहे भारतीय का पहला विधि और न्याय लॉ एंड जस्टिस का मंत्री है अशोक कुमार सेन है, हंस राज खन्ना है, भीम भीमराव राम रामजी अंबेडकर है या अन्य। जल्दी से नीचे कमेंट करें जो फर्स्ट टाइम में थे वो कौन थे। कमेंट बॉक्स आप सभी के लिए खाली है। दस सेकंड का टाइमलाइन आपकी स्क्रीन पर स्टार्ट हो चुके हैं कैंडिडेट, जल्दी से कमेंट बॉक्स पर बताएं। SSC का mts, cgl या एनटीपीसी ग्रुप D का तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके सही आंसर भीमराव राव अंबेडकर यानी ऑप्शन सी। जो कैंडिडेट ऑप्शन सी को क्लिक किए थे उनका जवाब बिल्कुल भी सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन दिखाते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुके हैं, जैसे कि आप सभी देख पा रहे हैं। लिखेंगे इंटरनेट के पते में में पद एच टी टी पी का सही विस्तृत क्या होता है। जो एच टी टी पी का फुल फॉर्म क्या है? एच टी टी पी जो आप वेबसाइट जब खोलते हैं तो एच टी टी पी जो लिखते हैं उसका फुल फॉर्म क्या होता है? Option C, option two, option three, option four. जल्दी से नीचे कमेंट करें। Higher text transfer transfer protocol या higher transfer text text protocol या hybrid hybrid text transfer protocol या या hyper hyper text transfer protocol. जल्दी से नीचे कमेंट करें। इसके लिए दस सेकंड का समय सीमा आपकी स्क्रीन पर स्टार्ट हो चुकी है। जल्दी से कमेंट बॉक्स पर बताएं कि इसकी एच टी टी पी का फुल फॉर्म क्या होते हैं।
चलिए टाइमलाइन भी खत्म हो चुकी है, अब इसके सही आंसर के चुनाव कर लेते हैं। इसके सही आंसर है आपका ऑप्शन डी। जो कैंडिडेट ऑप्शन डी को क्लिक किए उनका जवाब बिल्कुल भी सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन दिखाते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुके हैं, जैसे कि आप सभी देख पा रहे हैं। लिखेंगे इंटरनेशनल मजदूर दिवस जो कब सेलिब्रेट किए जाते हैं? एक फरवरी को, एक मार्च को, एक अप्रैल को या एक मई को। बहुत ही इंटरेस्टेड क्वेश्चन है और वी वी आई क्वेश्चन भी है। दस सेकंड के भीतर भीतर जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएं। बहुत ज़्यादा इस क्वेश्चन को रिपीटेड है, इसीलिए इसको वी वी आई हम लोग मानते हैं। चलिए आगे का क्वेश्चन की ओर देखते हैं। इसका सही आंसर का चुनाव हम लोग कर लेते हैं। इसके सही आंसर की ओर अग्रसित होते हैं। इसके सही आंसर एक मई, एक मई को ही मजदूर दिवस जो है मनाए जाते हैं। जो कैंडिडेट डी को क्लिक किया उनका जवाब बिल्कुल भी सही है। चलिए अगला देखते हैं। अगला कैंडिडेट यहाँ पर लिखे गए माइकल एजे एजेलो नामक वायरस विश्व में चिंता चिंता का कारण बना था। कब बना था? उन्नीस सौ तिरानवे में बना था, उन्नीस सौ छियानवे में, उन्नीस सौ अट्ठानवे में या उन्नीस सौ पचानवे में। सारे लोग जुड़ जाएं कैंडिडेट और कमेंट बॉक्स में बताएं इसकी सही जवाब क्या होने चाहिए। जल्द से जल्द कमेंट लिखें। चलिए टाइमलाइन खत्म होने जा रहे हैं, जल्दी से दस सेकंड के भीतर भीतर इसके एग्जामिनेशन में क्रैक कर ले। चलिए टाइमलाइन खत्म हो चुकी है, अब इसके सही आंसर की चुनाव करते हैं। इसके सही आंसर आपका उन्नीस सौ तिरानवे में एक चिंता का विषय बन गए थे जब यह वायरस आए थे तब उन्नीस सौ तिरानवे में। चलिए आगे देखते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले करेंगे रिक्वेस्ट कि यदि आपको हमारा वीडियो पसंद लगे तो लाइक ज़रूर से कर दें और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके साथ साथ बेल का भी आइकन को दबा दें ताकि जब भी हम नया वीडियो अपलोड करें तो आपको उसका नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाए। अब चलते हैं this question का आप बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, अब आप सभी के इंतजार की घड़ियाँ हो चुकी है खत्म, क्योंकि हो आ चुकी अगला क्वेश्चन। लिखे गए हैं एक दिन के लिए भारत की राजधानी बनने वाला शहर कौन सा है? ओनली फॉर वन डे के लिए जो है कैपिटल बनाया गया था वो भी भारत का। तो नीचे जल्दी से कमेंट करके बताएं कि इसकी सही जवाब क्या होना चाहिए। कर्नाटक होने चाहिए, मुंबई होने चाहिए, चेन्नई होने चाहिए या इलाहाबाद होने चाहिए। सारे लोग कमेंट बॉक्स पर बताएं इसकी सही जवाब क्या होने चाहिए। जल्द से जल्द कमेंट बॉक्स पर बताएं इसकी सही जवाब क्या होने चाहिए। आपकी स्क्रीन पर टाइमलाइन स्टार्ट हो चुकी है, दस सेकंड का समय सीमा आपकी स्टार्ट हो चुकी है। जल्दी से सोच लें, समझ लें और जल्दी से नीचे कमेंट बॉक्स पर बताएं। चलिए टाइमलाइन खत्म हो चुकी है, इसके सही आंसर देख लेते हैं। इसके सही आंसर इलाहाबाद, जो कैंडिडेट इलाहाबाद को क्लिक किए थे इनका जवाब बिल्कुल भी सही है, इलाहाबाद। ठीक है, इलाहाबाद के लिए जो एक दिन को जो है एक दिन के लिए बनाए गए थे। इसमें और एक क्वेश्चन कैंडिडेट पूछे जा सकते हैं कि इलाहाबाद को जो है कब बनाए गए थे एक दिन के लिए, तो उसका सही जवाब होंगे अठारह सौ अट्ठावन में।
अठारह सौ जब अट्ठावन ईयर्स थे, जब ईस्वी थे, तो अठारह सौ अट्ठावन ईयर्स में भारत की कैपिटल जो एक दिन के लिए, ओनली फॉर वन दिन के लिए इलाहाबाद को बनाए गए थे। तो ये भी क्वेश्चन कभी कभी पूछते हैं कि बताइए कि भारत का राजधानी कैपिटल यानी इलाहाबाद को एक दिन के लिए किस ईस्वी में बनाए गए थे। अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ छियानवे इस टाइप से करके ऑप्शंस रहेंगे, तो अठारह सौ छप्पन को आप क्लिक करके आ जाइएगा। तो I hope इस दस क्वेश्चन आपको काफ़ी मज़ेदार लगे होंगे। कैसे लगे नीचे दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और इसी प्रकार से वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें। तो फिर मिलते हैं कोई एक नई इंटरेस्टेड gk का क्वेश्चन के साथ, तब तक दे दीजिए इजाज़त। Thanks for watching. नीचे कमेंट लिखकर जरूर बताइए कि दस में से कितने आपने आउट किए, पाँच किए, चार किए, तीन किए, दो किए, एक किए, जरूर कमेंट बॉक्स पर बताइए। Thanks for watching.